बोलती पप्री क्या चल रहा है तो आज मैं देने लगा हूँ या चैनके के एक पुराने गाने का रेक्शन थोरा सा पुराना जिसे कहते है गाने का नाम है जाने वाले या फीट बिस्मा भीया तो बिने टेंज आया कि शुरू करते है प्रिसे औरत मेरे बिस्तर पो दिल पर के नचका नशालू फिकर नहीं हशर क्या होगा कबर में नफस बेकाबू सा मर्स औरतों की मिटी में जादू सा रसा कौन सा दुनिया या दीन का मैं शख्स कौन फिरान या मूसा मैं मुनाफिक कोई तो खोई मेरी याद में अकेली रोई तुवेगी फोन करे पर मैं मस्रूफ सा साथ सुई कलवाली वोई और खुदा की कसम कई और देभी मर्दों के पीचे आजकल के जमाने में हलके रो रो के आंखों के गल्ती कर दी मैंने जाने अंजाने में ओ जाने वाले आ मुझे बता मेरा कुसूर क्यों दे मुझे सेजा बता बचा जो इतना घुरूर तेरा कसूर नई सुन ये धुरूर नए तुपूल गई मेरी रूप कला की प्यासी नाफोन में ये मैल नई जुनुनी मैं ये काली सिया ही पिमारी शहर के शोर से लोगों की रस्मों से तंगी से जिन्दगी पीठंगी हम चैसों की रूहें सतरंगी से हसी वो देख के मुझे कहती लेट के सू मेरी जुल्फे कनी तुवेली फोन करे पर मैं मस्रूफ सा पूरी करूँ तेरे जिसम की कमी दो किसम की भंग मैं जमीन पे जमीर भी तंग समझाने में के जंग अकेली लड़े वो कहे तुझे कितनी देर होगी आने में वो जाने वाले आ मुझे बता मेरा गुसूर क्यों दे मुझे सेजा बता बजा जो इतना गुरूर ये खुरूर नई पैदाईशी गुस्सा मेरे खुन में दोड़े रहाईशी एक शहर का नई तू बता तस्वीर में साथ बैठा कॉन ये या तू कहती थी दोस्से पर कैसे बंदा ये बीच में सुन निकाल इसे कल से दिखेना आगे बढ़े गल्पियों से सीख के उसके शहर में मशूर तू तू तेरी औरत से किला होगा मैं विला होन करो पर तू मसरूफ से निकाल उसे कल कहा तू था क्या मुझसे सादा सरूरी वो सोला साल से तू साथ मेरे भूल गई वो कर ले निका आजा घर में मेरे वरना जा पिहन ले उसकी तू चूरी वो तू आप पढ़ गई भारी बन गया मैं जबरतस लिखा रही मैं सका खुन का गस पे दुख के बदले मिले ताली अगाली सराभी समझती नही तू जाते हुए कैसे मेरी ले गई रो पर अल्लाह पे यकीन मेरा अंधा दुख के बदले थे हमेशा नयासो गल्दिया दोनों से आंसो के कथरे जरूरी थे मेरी दिल की दुख तू हमेशा खुशर मजे दे दी माफी अगर हो सके मेरे रोने से दुश्मन का खुश तो जादा जानने बाले यह हारने बालों से नहीं मैं बहतरी मेरी तुझे भुलाने में ओ जाने बाले यह मुझे बढ़ता मेरा पुसूर क्यों दे मुझे से दाबता बजा जो इतना गुरूर क्यों खुल सुआ है को इस तै कि अगर सबसे पहले तो तुमनों को बता दूं कि यह रही ए यह बंदा कमा आल गया बंदे के पास इतना टैलेंट है जिसकी कोई हद नहीं और कमा लिए मज़ा आ गया विसमा के मेरे छासे चार लाइने थी जिसे हम बंद कहेंगे अर्दू में बंद कहते हैं वो वो बाद नहीं जो मक्कन अला दूसरा चार लाइने वाला बाद चार लाइने और इतनी खुबसूरत ओवाज में और इतनी मिठास के साथ गया जिसकी कुछ हद नि चैनके तो तुमों को पता है वो खुद ही म्यूजिक बनाता है खुद ही लिरिक्स और चीज़े वगरा सारा कुछ खुद ही करता है तो चैनके तो एक लग लेवल में है उसका अवलग स्टैंडर्ड है मज़ा आगे है जैनल बाद है इतना स्लो और इतना जिसे कहते हैं न श्मकून से सुनने हाला जिसकी कोगा ह्थ नहीं मैं जब भी इस मिन्ने का कुछ गाना सुनता हो ना तो इ मुझे नहीं समझाती है मैं रिव्यू किया दू ना मुसे रियक्शन दिया जा तो ना रिव्यू दिया जाता है लेकिन बहुत कम लोग है यार पाकिस्तान में बहुत कम लोग है जो खुबसूरत चीज बनाते हैं जिनको देखकर मज़ा आता है बहुत कम लोग है पाकिस्तान में किया है पूरी दुनिया में बहुत कम लोग है तो उनमें से यह एक है तो हमें तो खुश होना चाहिए कि हमारे पास 10 के यंग स्टरनर्स है तो अच्छे रैप हैं इनको प्रमोड करें जितना हो सकता है प्रमोड करें और मेरी दुआ है कि एक दिन के बहुत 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 दूर है बहुत आगे जाना है और बहुत नाम कमाना है अगर रैक्शन पसंद आए तो कहने की जूँत तो नहीं है लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लाइक अलेना वीडियो और कमेंट्स में बताना कि ये खुबसूरत खुबसूरत अलफाज तुम्हें कैसे लगे तो मिलता हूँ तुम्हें अगले रैक्शन पर तक के लिए